हेलो एवरीवन आपका फिर से स्वाधत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है तुफायम एक्सप्रेस अभी हम यहां से निकल चुके हैं जानी और जाने वाले हैं कामठी में और कामठी में हम आपको दिखाएंगे ड्रेगन पैलेस और ड्रेगन पैलेस को टेकने के बाद आपको इतना मज़ा आना है कि आप सोच भी नहीं सकते बास इसलिए हमारे साथ जुड़े रहे हम ये दुरी कुछ 45 मिर्ट में पूरा करेंगे और फिर पहुँचेंगे ड्रेग पैलेस सबसे पहले वहां के नसरे आपको दिखाएंगे और फिर शाम होते होते वहां जब लाइटिंग होगी उसका नसरा ही कुछ हटके होगा बास तो हमरे सब बने रहें और इंजॉय करते रहें और देखते रहें कहीं मत जाईएगा स्किप तो कीजिए अभी नहीं पू आधी अधूरी बाद अपने लिए तभी गातक भी हो सकती है तो पूरा देखे और इंजॉय कीजिए हमरे साथ बने रहें तो मिलते हैं पैतल से मिनट के बाद तब तक के लिए इंजॉय कीजिए है ना चलिए शुरू करते हैं खनेज भगवान की जाएग अभी यहां पर एक किलो मेंटर पाच है और मस्ट पाच लाएग दोस्तो हम पूर चुके हैं डेगिं पैलिस टेंपल में और यह जो पैलेस है ना दोस्तो यह इंडो जैपनीज फ्रेंडशिप का एक सिंबॉल है और इसलिए आप देख सकते कि यह जो एंपरी का जो रूथ है यहां पूरे में पंच शील फ्लैग लगे हुए है और दोस्त तो रोजमर्रा की जो हमारी शोर से भरी में जिंदगी रहती है उसमें अगर आप एक पीसफुल एक्मास्फियर चाहते है तो यहां का विजिट जरूर कीजेगा यहां बहुत शान्ती है दोस्तो यहां पर कोई एंट्रीपीस नहीं है लेकिन बाहर में कार पार्किंग, स्क पूदर पार्किंग के लिए 20 रूपेज है, खार पार्किंग का 30 रूपेज है दोस्तो यह पैलेस मना था 1999 में और यह पूरा पैलेस जापनीस पद्यती से बनाया गया है और इसे फंड किया था जापान की ओगावा सोसाइटी ने जो कि एक चारिटेबल ट्रस्ट है और इस पैलेस की एक खास बात यह है कि इस ड्रेगन टेंपल पैलेस को पूरे विश्वा में बेस्ट कॉंक्रेट स्ट्रक्चर के लिए इंटरनेशनल अवार्ड मिला था और यह पैलेस जो है वो पूरा वाइट मार्बल से बनाया गया है और दोस्तों वाइट कलर जो होता है ना वो शान्ती और दिव्यता का प्रश्ट को दोस्तों बुद्ध को विश्णो का नौवा अवतार माना गया है याने हमारे दस अवतारों में नौवा स्थान बुद्ध को प्राक्त है और बुद्ध ने दोस्तों इतना महानकार्य किया है और इसलिए जो सामानिय लोग थे उन तक नीति के विचार कैसे पहुँचेंगे तब उस काल में बुद्ध ने इन सब विचारों को प्रकृत भाषा में उन तक पहुचाने की कोशिश की उनके हजारों की संख्या में अनुयाई खड़े हुए जिन्होंने बौध धर्म को अपनाया और वे शिश्य उस समय पूरे एशिया में याने खाली इंडिया में नहीं परन्तु पूरे एशिया में वो कौने कौने तक गए और इन विचारों को प्रसार किया और इसलिए हमें आज चीन जापान जापान तो पूरा का पूरा कंट्री जो वो उसने बौध धर्म को अडॉप कर लिया सबसे ज्यादा अप्रिशेट करने वाली बात क्या लगती है दोस्तों कि आज तो ट्रांसपोर्ट का हर एक साधन मौजूद है प्लेन है सब कुछ है लेकिन उस समय ख है जो उन्होंने उस समय पर कि दोस्तों एक जो आउटर वोल्ड है और एक हमारा इनर वंड इन दोनों के बीच में हमारी लाइफ जोने वह बैलेंस होनी चाहिए याने हम आउटर वर्ड की आत्रा तो करतें लेकिन उसके साथ इनर वर्ड में भी हमें जापके देखना चाह कि हमें अंदर की जो परम शांति है उसका अनुभव करना चाहिए और महात्मा बुद्ध ने वही रास्ता दुखा है कि बहार का सब हमें करना ही हो लेकिन एकांत में बैठ को उस परम शांति को अनुभव करना है अपने आपको जानना है कि अनुभव करना है कि अनुभव करना है कि अनुभव करना है कि अनुभव करना है और दोस्तों आईए हमारे साथ एक स्पिरिच्छल वर्ड की आत्रा के लिए और यह के फर्स फ्लो जहां हमें सुलेखाताई से एक स्पेशल पर्मिशन मेली और उनके एपर्ट्स के कारणी आज़ें यहां पर आपको दर्शन करवा पा रहे हैं से लेखाताई पुंभारे जो की दुगावा सोसाइटी के प्रेसिडेंट है उनकी देख रेख में ही पैरेस की जो इकनी शान्ती और एकनी जो स्वच्छता है वो हैं देख सकते हैं एक सिंगल जो सेंडल ब्लॉक है उसमें से बनेने कुए हैं जो यहां की स्पेशल इतिन है प्रेयर भी अटेंड की जिसे सुनके और अटेंड करके बहुत दी अच्छा लोग हुआ प्लीज प्लीज आप जरूर विजिट कीजिए और यहां का जो एक पूस पीस्पूल अट्मोस्पेर है उसको मैसूस कीजिए और यहां के जो वाइप्रिशन्स है ना उसमें इतनी जादा पॉजिटिविटिविटिए है ना को आप आके ही फिल कर सकते हैं और आपको एरे चाहरे पर भी बोदीख रहेंगी वह खुशी जो एहां के मुझे मैसूसी है हुआ है हुआ है दोस्तों आप देख सकते हैं हम यह जो ड्रैगन पैले स्टेंपल है उसका पीछे का हिस्सा है वहाँ पर खड़े हैं और उसके बिल्कुल अपोजिट में आपको दिखाई दे रहा होगा तो यह विपशना का सैंटर बना हुआ है और जहां पर विपशना से जुड़े जो लोग हैं वे सभी आते और यहां पर हर मेने शिविर होती रहती है उससे अटेंड करते हैं और एक शान्ती का जो एक फील है वो अपने साथ में लेके जाते हैं और यहां से थोड़ी ही दूरी पर बाबा साहे अंबेटकर का समारक बना हुआ है आज हम यह ड्रेगन पैल कर जो समारक है वहां जाकर भी हम शूट कर पाएं अभी कभी नेक्स टाइम हम चलेंगे और आपको वहां कर भी दर्शीर कर दोस्तों हमारे एपिसोड यहीं पर पूरा होता है मिलते है अगली वीडियो में तब तक स्वस्त रहें मस्त रहें और मुस्कुराते रहें और हां स्माइल अपने फेस पर हमें सब बना के रखियो है धन्यावार जय हिंद और हां सब्सक्राइब ने किया है न भाई तो सब्सक्राइब कर लो तो हम मेरे जब आगे की वीडियो है वो जब भी आएगी तब आपको सबसे पहले मिलेगी तो इसके लिए आपको पड़ेगा कमेंट भी करना पड़ेगा कर ले भाई कमेंट भी कर लो सब्सक्राइब भी कर लीजे